पर आपको उपर की साइड में बहुत सारे अप्षिन देखने को मिलेंगे तो यह जो होम का उप्षिन है इस पर हम बढ़िया तरीके से क्लिक करेंगे तो इस पर हम दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे ने तो हमारे सामने एक और पेज उपन हुआ इस पेज पर आप देख सकते हैं derivative trained करके एक option आया ठीके इस पर हम दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे ना तो हमारे सामने एक पेज उपन होगा इस पेज पर दोस्तों जितने भी sector है सबी की list यहां पर हमें देखने को मिल रही है अब हमें जो भी sector को analysis करना है उसको कर सकते हैं ठीके तो हमें technology sector को analysis करना है तो सबसे पहले technology sector का performance देखिए तो इसमें दिख रहा है कि गिरावट है ठीके कितने गिरावट है मतलब काफी ज़्यादा है आज दोस्तों यह सबसे बड़ा loser देखने को मिल रहा है यह sector ठीके पुरे stock market में अब इस पर जैसे click करेंगे ठीके तो जितने भी stock है न सभी की list आ गई है अब सभी के नाम यहां पर देख लीजिए ठीके price यहां देख लीजिए price percentage में है और जो हमारा open interest है वो यहां पर देख लीजिए ठीके हमें यहां पर सारी चीज़े देखने को मिल रही है अब यहां पर हमें जो भी stock को analysis करने है उसको analysis कर लीजिए आज IT सक्टर इतना क्यों गिरा वो यहां पर देख लीजिए हमें दूसरे page पर जाके दोस्तो परिशान होने की जर्वत नहीं है एंजल वन ने सारी इसी बेप page पर दे दिया है हम मान लीजिए दोस्तो हमें इस stock को analysis करना है ठीक है तो इसके ओपर वह stock है न वासलिस में add हो चुका है ठीक है अब उसी stock पर चार्ट पर दोस्तो क्या कर सकते हैं यहां से time frame बदल सकते हैं candle बदल सकते हैं यहां से जो भी indicator लगाना है आप लोगों को वह भी लगा सकते हैं तो time frame और candle तो सही है indicator लगा लेते हैं तो हमारा जो indicator है वो है दोस्तो bollinger band का तो यह देखें यहां आ चुका है second number पर इस पर जैसे click करेंगे तो यह लग चुका है ठीक है अब लगने के साथ ही दोस्तो यहां से tools का उप्योग करेंगे तो tools में सबसे पहले horizontal line का उप्योग करते हैं जो यहां से यहां तक लगाएंगे ठीक है horizontal line के साथ एक support level भी हम देखेंगे दोस्तो जो हमें काफी दूर तक का देखने को मिल रहा है ठीक है तो यह level हो गया दोस्तो 1505 का ठीक है यह level के अगर ऊपर दोस्तो यह stop निकलता है तो comfort zone में देखने को मिलेगा otherwise यहां पर गुमेगा तो sustain दे चतर के नीचे तो काफी ज्यादा pressure दोस्तों हमें इस stock में देखने को मिल सकता है ठीक है तो हमने यह analysis कर लिया और analysis दोस्तों खाली education की purpose से और knowledge के purpose से किया है अम मान लीजे दोस्तों हमें इसी stock को chart पर ही buy या sell करना है तो आप देख सकते है buy का और sell का option दिख रहा है buy करना या sell तो हमें buy चलो buy पर click करेंगे तो हमें यह पर कितनी quantity buy करना है तो मान लीजे 300 quantity buy करना है तो आप देख सकते हैं यह जो 300 quantity है इस price से कितने क्यारी है पता चल रही है साथी में place barter पर click करेंगे order हमारा summit हो जाएगा और हमारा जो profit or loss है यहाँपर हमें portfolio पर देखने को मिले है angel one है जैसे कि आप दोस्तो left hand side पर देखेगा आपको हमारा जो mobile screen है वो देखने को मिल जाएगा यहाँपर दोस्तो हमने हमारा angel one का जो mobile application उसको open किया है थोड़ा सा उपर करेंगे तो यहाँपर हमें एक option देखने को मिल जाएगा जिसका नाम दोस्तो in started यह बहुती शां time frame लगाना यहाँ लगाओ चार्ट पर Candle यहाँ से लगाओ चार्ट पर Indic 삶 कर लो नहीं से call ले लो यहाँ से है ठीक है अब बढ़िया तरीके से जो बैप पेज पर स्टॉक दिख रहा है ना हम उसको बढ़िया तरीके से साच कर लेते हैं यहां पर आप देख सकते हैं यहां चुका है फर्स नंबर पर इस पर जैसे क्लिक करेंगे ठीक है तो आप देख सकते हैं उस स्टॉक का चार्ट हम बढ़िया तरीके से analysis कर लेंगे यहां से ठीक है उसके साथ ही चार्ट पर indicator लगाना है यहां से लगा लेंगे फिर नीचे buy का और sale का option दिख रहा है buy करना है या sale तो हमें buy करना है चलो buy पर click करेंगे buy पर हम दोस्तों जेसे click करेंगे तो यहां पर quantity quantity लेना है तो दोस्तों आप देख सकते हैं 300 quantity इस price से कितने यहां पता चल रहा है साथ ही आप देख सकते हैं दोस्तों confirm कर रहा है पटा पट से हमारे वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो तैंक यू दोस्तों